हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? और दोस्तों आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। आज हम बात करेंगे हाइपरटेंशन या लो ब्लड प्रेशर के बारे में। आखिर ये सिचुएशन जो है, ये कंडीशन जो है वो क्यों होती है हमारे साथ या कुछ लोगों के साथ, आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, लास्ट तक जरूर देखना। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे अगर आपको वीडियोस देखने हैं और आपके सारे आड़े टेढ़े ऊट पटांग सवालों के जवाब आप चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए sahijawab को और नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसका सबसे पहला रीजन जो है वो है प्रेगनेंसी। अगर कोई महिला प्रेग्नेंट है तो उनको लो ब्लड प्रेशर का जो प्रॉब्लम है वो आ सकता है। ये बहुत कॉमन है क्योंकि प्रेगनेंसी में काफ़ी सारे चेंजेस भी बॉडी में होते रहते हैं, तो उसका ही एक इफ़ेक्ट के तौर पर हम इसे देख सकते हैं कि कई बार लो ब्लड ब्लड प्रेशर की समस्या जो है वो आ सकती है। हालांकि ये कुछ देर बाद ठीक भी हो सकता है, ये कोई कंटिन्यूअस चलने वाली चीज़ नहीं है, लेकिन प्रेगनेंसी में ऐसा हो सकता है। ये वन ऑफ द रीजंस है जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर लो हो सकता है, लेकिन इसके और भी कई रीजंस है, उसकी तरफ भी हम जाने वाले हैं। अब चलते हैं अपने अगले रीज़न की ओर। तो दोस्तों अगला रीज़न है हमारा हार्ट प्रॉब्लम्स। अब हार्ट प्रॉब्लम्स में कई तरह के प्रॉब्लम्स होते हैं, जैसे कि आपका हार्ट वीक है या हार्ट में कोई होल रह गया है या कोई आर्टिलरी ब्लॉक हो रही है, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है। या जन्मजात कुछ बच्चों का वीक भी होता है बहुत हार्ट, तो हो सकता है कि अगर आगे चलकर उनको ठीक तरीके से ट्रीटमेंट दी जाए तो ये जो कंडीशन है वो ठीक हो सकती है। लेकिन जनरली जिनको हार्ट कंडीशंस हैं उनको ये प्रॉब्लम आ सकती है। उनको आने के चांसेस मैं कहूँगा कि ज़्यादा होते हैं नॉर्मल आदमी के मुकाबले। तो जिनको हार्ट कंडीशंस हैं उनको इन सारी चीज़ों से बचा के रखना बहुत ज़रूरी होता है। और ऑब्वियसली ना कि सिर्फ लो ब्लड प्रेशर, जिनको हार्ट कंडीशन है उनको और भी कई सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो ओवरऑल इन लोगों की बहुत ज़्यादा केयर रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो अगला प्रॉब्लम जो है जिसकी वजह से लो ब्लड प्रेशर हो सकता है तो वो है थायराइड। अगर कुछ लोगों को थायराइड का प्रॉब्लम है तो हालांकि थायराइड से और बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं, लेकिन लो ब्लड प्रेशर होना ये भी इसी का एक हम कह सकते हैं कि बाय प्रोडक्ट है। थायराइड में इसका भी बीमारी हो जाता है, प्रॉब्लम हो जाता है। लेकिन हालांकि ये भी कुछ ठीक तरीके की दवाइयाँ खा के या कुछ देर बाद ठीक हो सकता है, क्योंकि ये कंटिन्यूअसली ये प्रॉब्लम नहीं आता है उनको कि कंटिन्यूअसली ब्लड प्रेशर ड्रॉप हो रहा है, ऐसी प्रॉब्लम उनको नहीं आती है। लेकिन अगर उनको थायराइड की कंडीशन है तो ये प्रॉब्लम होने के चांसेस उनको ज़्यादा रहते हैं। अब चलते हैं हमारे अगले रीज़न की ओर। तो दोस्तों अगला रीज़न है ब्लड लॉस। अगर मान लीजिए आपको कहीं चोट लग गई है और उससे बहुत ज़्यादा खून रिस रहा है, वहाँ से खून बहुत ज़्यादा बह रहा है और अगर उसको सही वक्त पे रोका नहीं गया तो आपको लो ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम आ सकता है ऑब्वियसली, क्योंकि अगर हार्ट के पास ब्लड ही नहीं होगा पंप करने को तो वो क्या पंप करेगा। हार्ट तक अगर ब्लड पूरी तरीके से पहुंच ही नहीं पा रहा है, कम पड़ रहा है, तो ऑब्वियसली ब्लड प्रेशर जो है वो लो ही होने वाला है। तो ऐसे मामलों में अगर किसी का बहुत ज़्यादा खून बह जाता है तो उसको लो ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम तो होता ही है, लेकिन अगर कुछ हद से ज़्यादा ही बह जाए तो वो आदमी उस केस में मर भी सकता है। तो कभी भी अगर कट लग जाए और बहुत ज़्यादा खून रिसने लगे तो सबसे पहली बात आपको ये देखनी चाहिए कि वो खून कैसे रोका जाए। तो अब चलते हैं हमारे अगले प्रॉब्लम की ओर जिसकी वजह से लो ब्लड प्रेशर हो सकता है। तो दोस्तों अगला प्रॉब्लम है डिहाइड्रेशन। तो जैसे कि मान लीजिए किसी आदमी के बदन में पूरी तरीके से पानी जो है वो बिल्कुल कम हो गया है या उसको पानी मिला नहीं है, उसने पानी पिया नहीं है, तो सीवियर डिहाइड्रेशन अगर हो जाता है तो भी लो ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम हो सकता है इस केस में। हालांकि इसमें हाई ब्लड प्रेशर का भी प्रॉब्लम हो सकता है अगर डिहाइड्रेशन हो जाए तो, दोनों हो सकता है, या तो लो भी हो सकता है, हाई भी हो सकता है। और ये बेसिकली पानी की कमी से ही होता है। तो जैसे ही उस आदमी को मेडिकेशन दिया जाएगा, कुछ ग्लूकोज चढ़ाया जाएगा, तो उसके बाद से वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। ये कंडीशन उनकी कंटिन्यूअस नहीं रहती है, लेकिन डिहाइड्रेशन ये भी इसका एक कारण हो सकता है। अब चलते हैं हमारे अगले कारण की ओर। तो दोस्तों अगला हमारा कारण है सीवियर इन्फेक्शन। अगर आपके ब्लड में या आपके बॉडी में कोई बहुत ही तेज़ या बहुत ही स्ट्रॉन्ग इन्फेक्शन हो चुका है तो ये इन्फेक्शन आपके ब्लड फ्लो को भी अफेक्ट कर सकता है। तो इसकी वजह से एकदम से ब्लड प्रेशर शूट हो जाना या एकदम से ब्लड प्रेशर लो हो जाना, ये समस्याएं आती रहती हैं। तो इसके ऊपर तो देखिए एक ही इलाज है कि वो जो इन्फेक्शन है उसको जल्दी से जल्दी बॉडी से दूर किया जाए, बाहर फेंक दिया जाए, तो यही उसके ऊपर इलाज हो सकता है। और कुछ बीपी की गोलियां जो लो ब्लड प्रेशर पे खाई जाती है तो वो अगर दी जाए तो वो आदमी स्टेबल हो सकता है। लेकिन लॉन्ग रन में ये जब तक इन्फेक्शन ठीक नहीं होता तब तक इसके रीअकरेंस होने के चांसेस बहुत होते हैं। और हमारा जो आखिरी रीज़न है वो है लॉस ऑफ न्यूट्रिएंट्स, यानी कि आपके खाने में अगर उतने न्यूट्रिएंट्स नहीं है, उतने ज़रूरी तत्व नहीं है जिसकी वजह से आपका ब्लड फ्लो ठीक रहे, तो उसकी वजह से भी लो बीपी का आपको प्रॉब्लम हो सकता है। इसका सीधा सा सॉल्यूशन है कि आप अपना खाना पीना ठीक तरीके से रखें, इस चीज़ को ध्यान में रखें कि अपने खाने पीने में सारे ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स हो और किसी भी चीज़ की कमी ना पड़े। हालांकि आप डॉक्टर की सलाह भी ले सकते हैं कि एक्चुअली कौन सा न्यूट्रिएंट आपके खाने में कम पड़ रहा है, कोई विटामिन की डेफिशिएंसी है या कुछ और चीज़ है। तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार आप अपना डाइट प्लान कर सकते हैं और इस चीज़ से बहुत जल्दी छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों आज हमने देखा कि आखिरकार लो बीपी होने के क्या कारण हो सकते हैं और इनको दूर कैसे किया जा सकता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, इससे कुछ नॉलेज आपकी गेन हुई हो, तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा।